Hello everyone, welcome to knowledge center for you. आज के वीडियो में हम ज्योग्राफी का एक टॉपिक कवर करेंगे जो है भारत के प्रमुख दर्रे। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको इस टॉपिक पर से क्वेश्चन देखने मिल जाते हैं, लेकिन कई बार हमें इन दर्रों को याद करने में डिफ़िकल्टी होती है, तो इसीलिए हम आज के वीडियो में स्टेट वाइज दर्रों को ट्रिक से याद करेंगे। ट्रिक से याद करने से आपको इन दर्रों को याद करने में मुश्किल नहीं होगी और आपको आसानी से ये दर्रे याद हो जाएंगे। पहले हम दर्रों को ट्रिक से याद करेंगे और उसके बाद हम दर्रों पर से एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा और अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इससे आपको हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले हम दर्रे के बारे में जानेंगे, यानी Mountain passes के बारे में जानेंगे कि दर्रा किसे कहा जाता है। तो देखिए, पहाड़ और पर्वत पर आने जाने के लिए प्रकृति द्वारा बनाया गया रास्ता, उसे दर्रा कहा जाता है। तो पहाड़ और पर्वत के बीच में जो रास्ता होता है आने जाने के लिए, उस रास्ते को दर्रे के नाम से जाना जाता है। फर्स्ट है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड में तीन दर्रे हैं, नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा और माना दर्रा। तो उत्तराखंड को कैसे ट्रिक से याद करेंगे? तो देखिए, उत्तरी नीलिमा, तो आपको उत्तरी से हो जाएगा उत्तराखंड, नी से हो जाएगा नीति दर्रा, ली से हो जाएगा लिपुलेख दर्रा और मा से हो जाएगा माना दर्रा। ठीक है, इससे आपको इजीली याद हो जाएंगे दर्रे उत्तराखंड के उत्तरी नीलिमा से। नेक्स्ट देखिए सिक्किम। तो सिक्किम का है जेलेपला दर्रा और दूसरा है नाथुला दर्रा। तो इससे आप कैसे याद रखेंगे? सी जैन, तो सी से है सिक्किम और जय से हो जाएगा जेलेपला दर्रा और न से हो जाएगा नाथुला दर्रा। ठीक है, आप ऐसे याद रखिएगा। तो अरुणाचल प्रदेश के दर्रे देखिए, दीफू दर्रा, बोमडिला दर्रा और यांगयाप दर्रा। तो आप इसे कैसे याद करेंगे? ट्रिक देखिए, अरुण दिया बुझा, तो अरुण से हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, दी से हो जाएगा दीफू दर्रा, या से हो जाएगा यांगयाप दर्रा और जो बुझा है तो उसका बू हो जाएगा बोमडिला दर्रा। ठीक है, आप ऐसे याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश का है अरुण दिया बुझा। नेक्स्ट स्टेट है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश की ट्रिक देखिए, हिरोशी बारह, हिरोशी बारह ये ट्रिक लगाई है। तो ही से हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, रो से हो जाएगा रोहतांग दर्रा, शी से हो जाएगा शिपकिला दर्रा और बारह ये है तो बारह से हो जाएगा बारालाचाला दर्रा।
अब मणिपुर देखते हैं, तो मणिपुर का है तुजू दर्रा, ठीक है। तो मणिपुर का एक दर्रा है वो है तुजू दर्रा। तो मणिपुर की आप ट्रिक ये याद रखिए, तुम, सिर्फ आपको तुम याद रखना है। तू से हो जाएगा तुजू और म से हो जाएगा मणिपुर, यानी मणिपुर का एक दर्रा है वो है तुजू दर्रा। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर को आपको ऐसे याद रखना है, बीजेपी बुक है ये, जम्मू कश्मीर की ट्रिक देखिए, बीजेपी बुक है। बी से हो जाएगा बनिहाल दर्रा, जे से हो जाएगा जोजिला दर्रा, पी से हो जाएगा पीर पंजाल दर्रा और बू से हो जाएगा बुर्जिल दर्रा, क से हो जाएगा काराकोरम दर्रा। ऐसे आप जम्मू कश्मीर का याद कर सकते हैं, बीजेपी बुक है। अब हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे दर्रों पर से। फर्स्ट है हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है, तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो हमने हिमाचल प्रदेश से ट्रिक लगाई थी हिरोशी बारह की, तो ही से हो गया हिमाचल प्रदेश, रो से हो गया रोहतांग दर्रा, शी से हो गया शिपकिला दर्रा और बारह से हो गया बारालाचाला दर्रा। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया है शिपकिला दर्रा, ऑप्शन नंबर बी देखिए। तो हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा कौन सा है? तो वो है शिपकिला दर्रा। और शिपकिला दर्रा से आप ये याद रखिएगा कि शिपकिला दर्रा का निर्माण ये सतलज नदी से हुआ है। अगर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि सतलज नदी से किस दर्रे का निर्माण हुआ है, तो वो है शिपकिला दर्रा। अब नेक्स्ट देखिए, जोजिला दर्रा जोड़ता है। तो जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? तो उसका आंसर है श्रीनगर और लेह को जोजिला दर्रा जोड़ता है। और यहाँ से आप ये भी याद रखिए कि जोजिला दर्रा ये जास्कर श्रेणी में आता है। जोजिला दर्रा ये किस श्रेणी में आता है? तो ये जास्कर श्रेणी में आता है। नेक्स्ट है, निम्न दर्रा में से किस दर्रे से हो करके लेह जाने का रास्ता है? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है जोजिला दर्रा। जोजिला दर्रे से होकर के लेह जाने का रास्ता है और जोजिला दर्रे का निर्माण ये सिंधु नदी से हुआ है, तो आप इसे याद रखिएगा। सतलज नदी से शिपकिला दर्रे का निर्माण हुआ है और सिंधु नदी से जोजिले दर्रे का निर्माण हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर जाता है? तो इसका आंसर है बनिहाल दर्रा। और ये दर्रा कहाँ पर है? तो बनिहाल दर्रा है जम्मू और कश्मीर में। और ये बनिहाल दर्रा जो है ये कौन सी पर्वत श्रेणी में आता है? तो बनिहाल दर्रा ये पीर पंजाल की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थालघाट और भोरघाट किस पर्वतमाला में स्थित है? तो इसका आंसर है पश्चिमी घाट में स्थित है थालघाट और भोरघाट। और ये कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र राज्य में ये दो दर्रे स्थित हैं। और इनमें से जो थालघाट दर्रा है वो मुंबई और नासिक को जोड़ता है और जो भोरघाट दर्रा है वो पुणे और चेन्नई को जोड़ता है, तो आप इसे याद रखिएगा। रोहतांग दर्रा स्थित है, तो इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश। हमने ट्रिक देखी थी हिरोशी बारह, तो रोह से हो गया रोहतांग दर्रा। तो रोहतांग दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो वो है हिमाचल प्रदेश में।
और ये जो रोहतांग दर्रा है ये मनाली और लेह को आपस में जोड़ता है। नेक्स्ट है माना दर्रा स्थित है। तो माना दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये है उत्तराखंड में। हमने देखा था उत्तराखंड की ट्रिक, उत्तरी नीलिमा, तो नीलिमा का आखिरी वर्ड है माँ, तो माना दर्रा ये उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया? तो इसका आंसर है खैबर दर्रा। खैबर दर्रे से होकर के आर्यों ने भारत में प्रवेश किया था। नेक्स्ट है लिपुलेख दर्रा स्थित है। तो इसका आंसर है उत्तराखंड में स्थित है लिपुलेख दर्रा। और उत्तराखंड में ये दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये है पिथौरागढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पालघाट निम्न में से किसके मध्य स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो इसका आंसर होगा नीलगिरी और अन्नमलाई में पालघाट ये दर्रा स्थित है। केरल और तमिलनाडु को कौन सा घाट जोड़ता है? तो इसका आंसर है पालघाट केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। और पालघाट ये कहाँ स्थित है? हमने देखा था पालघाट ये नीलगिरी और अन्नमलाई में स्थित है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखेंगे खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? तो खैबर दर्रा ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच स्थित है। और हमने देखा था आर्यों ने भारत में खैबर दर्रे से होकर के प्रवेश किया था। तो आप इसे भी याद रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, सुप्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा गुजरती है। तो ये यात्रा कौन से दर्रे से होकर के गुजरती है? तो इसका आंसर है लिपुलेख दर्रे से होकर के, और ये दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? तो इसका आंसर है काराकोरम दर्रा। ये भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। और ये जो दर्रा है काराकोरम, ये कौन सी पर्वत श्रेणी में आता है? तो ये काराकोरम पर्वत श्रेणी में आता है। अब नेक्स्ट देखिए, बारालाचाला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो बारालाचाला दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। हमने देखा था हिरोशी बारा, तो बारा से हो गया बारालाचाला दर्रा। तो बारालाचाला दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और ये कौन सी पर्वत श्रेणी में आता है? तो बारालाचाला दर्रा ये जास्कर पर्वत श्रेणी में आता है और ये मंडी और लेह को जोड़ता है। तो आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन सा दर्रा 2006 में भारत और चीन के व्यापार को बढ़ाने के लिए खोला गया था? तो इसका आंसर है नाथुला दर्रा। ये 2006 में भारत और चीन के व्यापार को बढ़ाने के लिए खोला गया था। और यहाँ से आप ये भी याद रखिए, इससे पहले हिमाचल प्रदेश में स्थित जो शिपकिला दर्रा है और उत्तराखंड में स्थित लिपुलेख दर्रा, ये दोनों ही दर्रे भारत और चीन के व्यापार के लिए खुले किए गए थे। लेकिन उन्नीस में भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था, तो उसी की वजह से ये बंद कर दिए गए थे। और उसके बाद 2006 में भारत और चीन के व्यापार के लिए नाथुला दर्रा को खुला कर दिया गया था। अब नेक्स्ट है, नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका आंसर है थालघाट दर्रा। ये नासिक और मुंबई को जोड़ता है और हमने देखा था ये दर्रा कहाँ स्थित है, तो थालघाट दर्रा ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? तो तुजू दर्रा भारत को म्यांमार से जोड़ता है और तुजू दर्रा ये मणिपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, सिक्किम और भूटान को कौन सा दर्रा आपस में जोड़ता है? तो सिक्किम और भूटान को जेलेपला दर्रा ये आपस में जोड़ता है और जेलेपला दर्रा ये सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध जवाहर सुरंग का नाम किस प्राकृतिक दर्रे को दिया गया है? तो इसका आंसर है, प्रसिद्ध जवाहर सुरंग का नाम ये बनिहाल दर्रे को दिया गया है। और बनिहाल दर्रा ये कहाँ पर स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में बनिहाल दर्रा स्थित है। नेक्स्ट है, किस दर्रे के पास से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है? तो इसका आंसर है यांगयाप दर्रे से होकर के ब्रह्मपुत्र नदी ये भारत में प्रवेश करती है। और यांगयाप दर्रा ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और ये दर्रा भारत और तिब्बत की सीमा पर स्थित है। अब नेक्स्ट है, कौन सा दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है? तो लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है वो कौन सा दर्रा है? तो वो है चांगला दर्रा। और चांगला दर्रा ये कहाँ पर स्थित है? तो ये है लद्दाख में। तीस्ता नदी का निर्माण किस दर्रे से हुआ? तो इसका आंसर है जेलेपला दर्रा। जेलेपला दर्रे से तीस्ता नदी का निर्माण हुआ। नेक्स्ट देखिए, रोहतांग दर्रा सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो रोहतांग दर्रे का नाम बदल करके अटल बिहारी वाजपेयी सुरंग कर दिया गया है, तो आप इसे याद रखिएगा। लास्ट क्वेश्चन देखिए, भोरघाट दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो हमने देखा था थालघाट और भोरघाट दर्रा ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इस चैनल पर ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो शेयर करते रहते हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इससे आपको हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं किसी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।